असलाम अलेकुम अज जैसी दोनों step-by-step नूडल नमे त्रीके ना बना के दखावा गे कैसे खा रहे हैं बचो कैसे बने है नूडल बताओ अच्छे के अच्छे के बनाने जा रहे हैं घर पे नूडल जो दू मिंट में बन जाते हैं बच्चों के फेडरेट होते हैं दो फ्लेवल के नूडल ले लिया हमने, बंदगोबी, आलू, मटर और गाजर, चुलो गाज, गैस पे हम चड़ा लेंगे, देश की पानी ले लिया है, गैस चला लिया है, पानी को घरम करेंगे, फिर इसमें डालेंगे सबसिया, लोगाई, पानी अच्छे से गरम हो गया, ब तो इसमें डालेंगे हम अपनी सबस्या, पका लेंगे 5-5 में जादा निए लोग आईज, पेना हम सब्जियों के साथ डालेंगे नमक, एक चमच डालेंगे घी का, अधाकि यह सब्जियों अच्छे से सौफ्ट हो जाएएगे, गी के साथ लोगाइज सबजी पक गई हैं अब इसमें हम डालेंगे ये नूडल अब इने अच्छे से पकाएंगे लोगाइज नूडल सबजी पकना शुरू हो गई है पानी अच्छे से खुशे करके हम इसे अब नीचे उतार लेंगे लोगाइज पानी खुश्क हो गया अब इसे हम देच्छी को नीचे उतार लेंगे एक और पैन हम चड़ा देंगे गैस पर इसमें डालेंगे घी जब घी अच्छे से घर्म हो जाए इसमें डालेंगे जीरा मसाला दो मिन्ट बाद इसे हम इसमें डालेंगे सब्सभी हम हलका सबहुन लेंगे पकना शुरू हो गया है जीरा अब हम इसमें डालेंगे सब्सभी लोगाइज अब इसमें डालेंगे इसे कहते हैं जबरदस्ट नूडल अच्छे से पका लेंगे बच्चों की सबसे फेवरेट डिशों में से ये एक नूडल है जल्दी बन भी जाते हैं और बच्चे बड़े शोक से खाते हैं बच्चों को रुजाना दे हैं उनका मन नूडलों से हल्का सा नमक डालेंगे कलर चेंज करने के लिए हल्की सी हल्दी जादा नहीं चुटकी भर हल्दी अब इस नीचे उतार लेंगे घाजर मतर आलू नूडल हर चीज इतनी सौफ्ट है इतनी अच्छे सही के से पग गई है अब इसकी प्लेटिंग करेंगे अब इस नीचे उतार लेंगे अब इसे प्लेट में सजाएंगे कितना अच्छा कलर हर चीज इतनी सौफ्ट है बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है लोग इस शाइनिंग के लिए हल्का सा धनिया डाल देंगे अब पक कर बिल्कुल रेडी है लोग आइस आप बच्छों को टे देखें कैसे बने है हमारी डिशार्ज की कैसी लगी आपको बताएं और घर पे जरूर ट्राइ करेंगे मिलेंगे अगली वीडियो में अलाहाफिज लोग आइस बच्छे टूट पढ़े है नूडलों पर देखो कैसे खा रहे हैं बच्छों कैसे बने हैं नूडल बताओ अ आप सार्थ सब्सक्राइब साघ चोब में बच्छों का